So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे REC लिमिटेड की। इसके डिविडेंड के बारे में हम देखेंगे कि अपकमिंग डिविडेंड हमें कब मिलेगा और साथ ही हम बात करेंगे इसके लेवल्स के बारे में। आपको काफ़ी हद तक इसमें फ़ायदा होने वाला है, चौदह रुपये तक का फ़ायदा आपको हर शेयर पे हो सकता है। तो वीडियो को एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट ज़रूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। REC लिमिटेड की अगर हम बात करें तो यहाँ पर 393.85 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग ए शेयर हमें देता हुआ नजर आया है। 6.75 रुपीज़ के अराउंड अगर आप देखते हो तो स्टॉक में हमें गिरावट भी नज़र आती है। 1.68% के बेसिस पे ए शेयर हमें गिरता हुआ दिखाई दिया है। और वही अगर देखें लास्ट टाइम से स्टॉक में काफ़ी अच्छी बढ़त रही, काफ़ी शानदार तरीके से स्टॉक मोमेंटम बता रहा था। आप देख सकते हो पिछले पाँच दिन के अंदर अंदर स्टॉक ट्वेंटी नाइन रुपीज़ के अराउंड तक की ग्रोथ बता चुका है। 7.99% के बेसिस पे ये ग्रोथ रही। और वही एक महीने की अगर बात करें तो स्टॉक 83.65 रुपीज़ के अराउंड तक की ग्रोथ बताता हुआ दिखाई दिया है। छः महीने में 248 रुपीज़ तक की और एक साल में 279 रुपीज़ तक। तो शेयर अगर देखें पिछले कुछ टाइम से बैक टू बैक काफ़ी शानदार ग्रोथ बताई है इसने और हमें पूरी उम्मीद है कि आगे भी स्टॉक में ऐसी ही एक तेज़ी हमें देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर आगे इसके लेवल को हम देखेंगे, बट उससे पहले देख लेते हैं मार्केट कैप। मार्केट कैप के पहले मैं एक चीज़ और क्लियर कर देता हूँ कि स्टॉक जो है यहाँ पर मार्केट कैप के मान, मामले में वन ट्रिलियन तक को क्रॉस कर गया है, यानी 1.04 लाख करोड़ के अराउंड तक का इसका मार्केट कैप हो गया है, जो काफ़ी बड़ी अचीवमेंट है किसी भी शेयर के लिए, ठीक है। और वही अगर हम बात कर लें REC लिमिटेड, यहाँ पर बिल्कुल कंपनी की ओर से वॉल्यूम की अगर बात करें तो वन करोड़ का वॉल्यूम देखने को मिलता है। यहाँ पर बिकवाली हुई है, प्रॉफिट बुकिंग आज हुई है और काफ़ी लोगों ने होल्ड भी रखा है और कल का दिन इसके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। यस्टरडे की बात करें तो दो करोड़ के राउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें यहाँ पर भी नज़र आ जाता है। वही अगर हम बात कर लें स्टॉक में जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं वो काफ़ी हद तक कंफ्यूजिंग है। यहाँ पर अगर देखें तो 50% लोग स्टॉक में सेल करने के लिए कह रहे हैं, 50% लोग स्टॉक में होल्ड करने के लिए कह रहे हैं। स्टॉक में होल्डिंग के लिए भी कहा जा रहा है और साथ ही यहाँ पर कहा जा रहा है सेल करने के लिए भी। तो यहाँ पर 50-50% यहाँ पर ओट्स हैं दोनों ही ओर के, इनके ऊपर भी आपको फोकस करना चाहिए। तो अभी बात करते हैं क्या हमें REC में डिविडेंड मिलेगा, तो हाँ बिल्कुल डिविडेंड मिलने वाला है और डिविडेंड से पहले स्टॉक को आपको ख़रीद लेना चाहिए।
तो कंपनी हर साल डिविडेंड देती है और इस साल की अगर बात करें तो लगभग इसने चार बार डिविडेंड दिया है। चार बार डिविडेंड देती हुई नज़र आई है आरईसी लिमिटेड। और डिविडेंड की अगर बात करें दो हज़ार तेईस में इसने डिविडेंड की शुरुआत की थी फरवरी के मंथ से, और वही अगर देखें नवंबर तक इसने काफ़ी अच्छा डिविडेंड दिया। और वही अगर देखें फरवरी 2022 में भी कंपनी डिविडेंड दे चुकी है। और बात करें तो यहाँ पर अगर देखें तो कहीं ना कहीं हर साल फरवरी के मंथ में कंपनी की ओर से डिविडेंड दिया जाता है। 2020 की बात कर ले या फिर 2014, 2017, तो यहाँ पर फरवरी में कंपनी डिविडेंड देती है। दिसंबर यहाँ पर आ गया है, दिसंबर के बाद आएगा जनवरी, यानी जनवरी के अराउंड अराउंड इसमें और बड़ी बाइंग होने वाली है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो जब यहाँ पर डिविडेंड्स के एक महीने पहले अगर आप खरीदते हो तो स्टॉक में और बड़े स्पाइक आपको देखने को मिलेंगे। अब बारी आती है स्टॉक में लेवल्स की। लेवल इंपॉर्टेंट है, लेवल की हम बात कर लेते हैं। और वही अगर हम बात कर लें आरईसी लिमिटेड में, तो यहाँ पर शेयर में जो चीज़ें हमने कल डिस्कस की थी वही चीज़ें यहाँ पर अगर देखें होती हुई आज हमें नज़र आई है। और बिल्कुल शेयर में अगर देखें तो आप इसमें एक अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हो। लेवल अच्छे क्रिएट हो रहे हैं और आज स्टॉक में गिरावट रही है। कल यहाँ पर एक अच्छी बढ़त थी, जिस लेवल की हमने बात की उस लेवल को इसने यहाँ पर अब ब्रेक किया। और कल ही मैंने बताया कि, कि ब्रेकआउट के बाद ये सस्टेन करने आएगा और एग्जैक्टली वही चीज़ हमें देखने को मिली। यहाँ पर अगर देखें ये सपोर्ट लेवल है और यहीं पर ये सस्टेन करने के लिए आ रहा है। और एग्जैक्टली यहाँ पर आप देखो आज ये सस्टेन करने की कोशिश भी करेगा। और साथ ही यहाँ पर अगर हम देखें तो स्टॉक में काफ़ी अच्छा पैटर्न भी क्रिएट हो रहा है और इस पैटर्न को हम कहते हैं फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न। बिल्कुल आप देख सकते हो स्टॉक में एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न भी क्रिएट हो रहा है। और शेयर की अगर बात कर ले तो स्टॉक में यहाँ से बिल्कुल हमें गिरावट नज़र आती है। यहाँ से अगर हम देखें तो स्टॉक में एक सपोर्ट भी हमें देखने को मिलता है। और वही अगर हम बात कर ले तो स्टॉक इन्हीं अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते यहाँ पर कल भी इसी लेवल के अराउंड सपोर्ट लेगा। सपोर्ट के साथ साथ यही ट्रेड लाइन पे यही इस पर्टिकुलर लेवल के अराउंड ही ये सस्टेन भी कर जाएगा और यहाँ से ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में एक अच्छी बढ़त आएगी। तो 390 के अराउंड भी अगर आपकी यहाँ पर बाइंग होती है तो आपको अठारह रुपये हर शेयर पे फ़ायदा होगा। बट वही अगर आपकी एवरेज बाइंग है 394 या फिर 395 तो आपको हर शेयर पे पंद्रह रुपये या फिर चौदह रुपये के अराउंड तक का फ़ायदा हो सकता है। तो इन पॉइंट्स को भी आप यहाँ पर ध्यान में रख सकते हो, इन चीज़ों को भी आपको फोकस में यहाँ पर रखना है। तो यहाँ पर अगर हम देखें पिछले कुछ टाइम से स्टॉक में यहाँ पर क्या चीज़ें हमें और देखने को मिल रही है।
तो ये जो लेवल मैंने बताया कि यहाँ पर ये सस्टेन कर रहा है, ये इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि स्टॉक अगर आप देखो तो यहाँ से पहले गिर चुका है, इस लेवल से पहले गिरावट आई है, यहाँ से गिरावट आई है, यहाँ से गिरावट आई है। यहाँ पर अगर देखें एक सस्टेन भी इसने किया तो एक बिल्कुल डिसेंडल टाइप ट्रायंगल भी शेयर ने बनाया, असेंडल डिसेंडल आपने सुना होगा। और बिल्कुल यहाँ पर जब इसने ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट के बाद शेयर में काफ़ी अच्छी बढ़त हमें देखने को मिली, काफ़ी शानदार तरीके से स्टॉक ने यहाँ पर ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट के बाद बढ़त है, तो वही यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद ये शेयर सस्टेन कर रहा है और ऊपर जाने की ये बिल्कुल तैयारी करेगा। ये रहे 50% जो लोग कह रहे हैं कि आप होल्ड रखो, तो इनकी ओर से ये मानना है। बट वही यहाँ पर अगर देखें कुछ लोग नेगेटिव भी है क्योंकि आ, कई लोगों को लगता है कि अगर ये सस्टे यहाँ पर जो ये लेवल है ये ब्रेक हो गया तो स्टॉक में एक बड़ा फॉल आएगा, एक बड़ी गिरावट आएगी, क्योंकि स्टॉक पिछले कई टाइम से बैक टू बैक जो अच्छे रिटर्न दे रहा है और उसके बाद अभी तक ये सस्टेन करने नहीं आया। तो यही लेवल इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ एक इंपॉर्टेंट है कि ये शेयर अगर ये इस पॉइंट को ब्रेक कर देता है तो यहाँ से एक बड़ा फॉल आएगा और काफ़ी बड़ी गिरावट यहाँ पर हमें देखने को मिलने वाली है आने वाले टाइम में। यहाँ पर पॉलन फ्लैग टाइप पैटर्न बनाया, स्टॉक ऊपर गया, ये असेंडल टाइप ट्रायंगल बनाया, ऊपर गया, फिर एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न बनाया, फिर ब्रेकआउट के बाद ये शेयर ऊपर की ओर जाएगा। तो इन पॉइंट्स के ऊपर भी आप फोकस यहाँ पर रखो। और वही अगर हम बात कर ले वन आवर के टाइम फ्रेम पर, तो वन आवर के टाइम फ्रेम पर अगर देखें बिल्कुल काफ़ी अच्छे लेवल यहाँ पर क्रिएट हुए, काफ़ी शानदार तरीके से स्टॉक आगे बढ़ा है और सस्टेन करने के लिए ये भी कहीं ना कहीं लेवल फाइंड करने वाला है। और वही अगर देखें वन वीक के टाइम फ्रेम पर तो काफ़ी टाइम से स्टॉक ने जब से ब्रेकआउट दिया है, जो लेवल हमने डिस्कस किए थे पहले भी अगर आप देखोगे, जो लेवल हमने डिस्कस किए थे इन लेवल्स के हिसाब से जिस तरीके से हमें ब्रेकआउट मिला है, यहाँ पर आप देखो साइडवेज से शेयर चला, इसके बाद ब्रेकआउट मिला, ब्रेकआउट के बाद एक बड़ा स्पाइक आया। तो सस्टेन करने के लिए ये कहीं ना कहीं जगह ढूंढेगा, यहाँ पर कहीं ना कहीं ये सस्टेन करने के लिए पॉइंट्स यहाँ पर फाइंड करेगा। तो जैसे ही ये सस्टेन कर लेता है तो एक बड़ी बाइंग अपॉर्चुनिटी रहेंगी। बट हाल ही में कल के लिए तो आप पॉजिटिव यहाँ पर रहो, क्योंकि कल के लिए यहाँ पर एक अच्छे रिटर्न हमें देखने को मिल सकते हैं आपको, क्योंकि यहाँ पर अगर हम देखें तो proper falling wedge type pattern, bullish pattern है, सस्टेन भी कर रहा है, तो यहाँ से एक अच्छी बढ़त आएगी और चौदह रुपये तक का फ़ायदा आपको हर शेयर पे हो सकता है। इस पॉइंट के ऊपर भी आपको फोकस करना है। तो REC limited को लेकर काफ़ी कुछ बातें हमने कर ली हैं, तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस भी करना है, फिर ही इन शेयर्स में आपको इन्वेस्टमेंट करना है। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो अगर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की अपडेट चाहिए। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, एक बार चेकआउट जरूर कर लेना।